Suspension system. नमस्कार। Suspension System के इस सेशन में आपका स्वागत है। इस सेशन में हम Suspension System का महत्व, उसके पुर्जे, कार्य और प्रकार के बारे में सीखेंगे। मोटरसाइकिल की डिज़ाइन यह मन में रखते हुए की जाती है कि उबड़-खाबड़ सतहों पे सवारी करते समय क्या तकलीफ हो सकती है। आगे का और पीछे का सस्पेंशन मिलके Suspension System बनता है, जो कि पहियों के वाइब्रेशन को सोख लेता है। सस्पेंशन द्वारा ब्रेकिंग और बेहतर संभाल, सुरक्षा और आरामदायक सवारी की सुविधा मिलती है। Suspension System के मुख्य पुर्जे हैं सस्पेंशन स्प्रिंग और शॉक एब्जॉर्बर। सस्पेंशन स्प्रिंग एक तांत्रिक यंत्र है जिसका इस्तेमाल ऊर्जा को स्टोर करके बाद में छोड़ना है, जिससे वह शॉक सोख लेता है। शॉक एब्जॉर्बर Suspension System का सबसे मुख्य हिस्सा है। वह दोनों पहियों को फ्रेम के साथ जोड़ते हैं और जब बाइक चल रही है तो वह फ्रेम पर आने वाला झटका कम करती है। वे दोनों आगे और पीछे की सस्पेंशन पर मौजूद है। शॉक एब्जॉर्बर में एक piston, piston rod, pressure valve, hydraulic तेल, अंदर की ट्यूब और बाहर का ट्यूब होता है। बाहर की ट्यूब नाइट्रोजन से भरा है। हालाँकि आगे का और पीछे का शॉक एब्जॉर्बर एक जैसे हैं, उनकी बनावट में कुछ फर्क है। आगे के सस्पेंशन में एक ऊपर का फॉर्क और नीचे का फॉर्क है, जो कि एक दूसरे में दूरबीन की तरह फिट हो जाता है। शॉक एब्जॉर्बर को इन फॉर्क के अंदर बिठाया जाता है। आगे का सस्पेंशन एक इंटरनल कॉइल स्प्रिंग को शॉक एब्जॉर्बर के अंदर उपयोग करता है। पीछे के सस्पेंशन में एक कॉइल ओवर स्प्रिंग का उपयोग शॉक एब्जॉर्बर पर किया जाता है। कॉइल ओवर स्प्रिंग पीछे के पहियों पर आने वाले ज़्यादा वजन को सह सकती है। पीछे के सस्पेंशन का एक छोर स्विंग आर्म नामक एक आयत फ्रेम से जुड़ा होता है। दोनों तरफ के आखिर में लगी बेयरिंग पीछे के सस्पेंशन को ठीक जगह पर रखती है, पीछे के पहिए और स्विंग आर्म के बीच में। अब जब आप पुर्जों से वाकिफ हो चुके हैं, आइए देखें कि कैसे पुर्जे एक साथ एक सिस्टम की तरह काम करते हैं। जब सस्पेंशन स्प्रिंग को कंप्रेस या एक्सटेंड किया जाता है, वह एक ऊपर और नीचे की तरफ डोलन शुरू करती है।
शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन स्प्रिंग की डोलन को धीमी करने में मदद करती है और वाइब्रेटरी चलन को कम करती है। वह सस्पेंशन चलन की काइनेटिक ऊर्जा को हीट एनर्जी यानी ऊर्जा में बदलती है। स्प्रिंग की गति धीमी पड़े, इसके लिए शॉक एब्जॉर्बर दो साइकिल करते हैं, जो है कंप्रेशन साइकिल और एक्सटेंशन साइकिल। कंप्रेशन साइकिल में जब स्प्रिंग को दबाया जाता है, पिस्टन अंदर की ट्यूब में धकेला जाता है और तेल प्रेशर वाल्व द्वारा पिस्टन पे ऊपर बहता है। तेल दूसरे ट्यूब में भी ट्यूब के नीचे वाले प्रेशर वाल्व के ज़रिए बहता है। प्रेशर वाल्व तेल का बहाव नियंत्रित करने योग्य बनाए गए हैं। वाल्व से बहते हुए फ्रिक्शन पैदा होता है, जिससे स्प्रिंग का शॉक सोख लेता है। तेल के हिलने के दौरान जो झाग उठता है, उसे दूसरे ट्यूब में मौजूद नाइट्रोजन रोकता है। कंप्रेशन के बाद जब स्प्रिंग फैलता है, एक्सटेंशन साइकिल शुरू होती है। यहाँ तेल वापस बाहर की ट्यूब से अंदर की ट्यूब में बहता है। स्प्रिंग का फैलाव थोड़ी धीमी गति से होता है क्योंकि हाइड्रोलिक तेल द्वारा प्रतिरोध बनता है, जिसके वजह से वापसी झटका सोख जाता है। आगे के और पीछे के सस्पेंशन के शॉक एब्जॉर्बर एक्सटेंशन और कंप्रेशन के उन्हीं सिद्धांत पर चलते हैं जब वे उबड़-खाबड़ सतह पर चलते हैं। आगे के सस्पेंशन में फोर्क में एक इंटरनल कॉइल स्प्रिंग है जो शॉक एब्जॉर्बर में इस्तेमाल होता है। यहाँ पर स्प्रिंग को पिस्टन के इर्द गिर्द जमाया गया है। पीछे के सस्पेंशन में स्विंग आर्म हमारी कोहनी के जोड़ की तरह काम करता है। इसका उपयोग पीछे के एक्सल को अच्छी तरह से पिवट पर खड़ा पकड़ना है ताकि सस्पेंशन रास्ते के बम्प या उबड़ खाबड़ को सोख लें। पीछे के सस्पेंशन शॉक एब्जॉर्बर पर एक कॉइल ओवर स्प्रिंग का इस्तेमाल करती है। दो मुख्य तरह के पीछे के सस्पेंशन हैं, मोनोशॉक और डुअल शॉक। डुअल शॉक आमतौर पर मोटरसाइकिल में इस्तेमाल होता है और उसके दो शॉक एब्जॉर्बर होते हैं। डुअल शॉक बाइक लोड संभालने के लिए अच्छा सहारा देता है। मोनोशॉक में सिर्फ़ एक शॉक एब्जॉर्बर होता है और यह सीट के नीचे फिक्स किया जाता है। ऐसे शॉक एब्जॉर्बर के इस्तेमाल से संभाल और मोड़ लेना बेहतर हो जाता है। इसी के साथ हम इस सेशन के आखिर में आ चुके हैं। इस सेशन में हमने सीखा है, Suspension system का महत्व है कि सवारी करते समय सुरक्षा और आराम मिल पाए। Suspension system के मुख्य हिस्से हैं सस्पेंशन स्प्रिंग और शॉक एब्जॉर्बर।
शॉक एब्जॉर्बर में piston, piston rod, pressure valve, hydraulic तेल, अंदर की ट्यूब और बाहरी ट्यूब होता है। आगे का सस्पेंशन इंटरनल कॉइल स्प्रिंग का उपयोग करता है और पीछे का सस्पेंशन कॉइल ओवर स्प्रिंग का उपयोग करता है। मोटरसाइकिल को सस्पेंशन देने के लिए शॉक एब्जॉर्बर एक्सटेंशन और कंप्रेशन साइकिल के ज़रिए स्प्रिंग का दोलन कम करते हैं। मोनोशॉक और डुअल शॉक ये दो तरह के पीछे के सस्पेंशन हैं। आशा है कि आपने इस सेशन का आनंद लिया होगा। धन्यवाद।